जी हमारी फिल्म दश में एक बहुती स्ट्रॉंग मेसेज के साथ आ रही है 16 फैबुरी को शांतनु तामबे सर्जिन उन्होंने हमारी फिल्म को लिखी है उन्होंने एक ऐसे मुद्दे को उठाया है जो लड़कियों को इस समाज में जिस तकलीफ से गुजरना पड़ता है मुलस्टेशन रेट ऐसी दर्दनाफ चीजों से को देखना पड़ता है उसके अगेंस्ट आवाज उठाते हुए आ रही है हमारी फिल्म मुझे लगता है ये पिक्चर देखकर हर एक नागरिक लड़का लड़की हर एज के लोग हर जेंडर के लोग कोई भी जेंडरेशन से आप उठालो हर किसी में वो एक आग लगेगी कि ये जो हमारे समाज में हो रहा है हमारी महिलाओ के साथ आप तो शायद कई सारे लोगों के साथ जो की अब जेंडर भी नहीं देखते हैं मेल फीमेल सब के साथ दर्दनाफ चीज़े होती है तो उसके अगेंस्ट एक आवाज उठाने का एक जजबा हम लाने की कोशिश कर कि आपको थोड़ी भी जिजक नहीं फील होगी शरम नहीं आएगी अपने माबाप या बच्चों के साथ देखने में यह बहुत ही प्यारी फिल्म है बहुत एंटर्टेनिंग है सोशल मेसिज तो हम दे ही रहें लेकिन ऐसा रही है कि यह फिल्म एंटर्टेनिंग में हर तर मेरे तरह है बाट मेरा लुक जो है बहुत ही अलग है फिल्म में एंड वेरी इंटर्स्टिंग फिल्म जो है यह बहुत ही सीरिस मुद्दे पर है लेकिन मैं फिर से दोहराना चाहूंगी कि एंटर्टेन्मेंट भी आपको पूरी तरह से मिलने वाला है विल्कुल आपको अ आज के राम और आज के रावन जगजय और समझ आए कि क्या सही और क्या गलत है मुझे लगता है कि हर इनसान में एक भगवान भी छुपे एक हैवान भी छुपे राम भी है रावन भी है अब कौन से पार्ट को आप जगाना चाहते वो आपके ऊपर है हमारा फिल्म यह को कर रहा है कि आप अपने अंदर के राम को जगाएं तो हमारे जो पोस्टर पर आपने राम और आवन देखा है पिक्चर में आपको समझाएगा कि उनका क्या महत्वपून भूमे का वो क्या नभार है क्या एहमियत है और बस बाकिया देखिए